अगर हर रोज़ आप रोटी सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं तो इस नाश्ते को बनाइएगा। इसे बनाना बहुत आसान है और जितना जल्दी ये बन जाता है, सेहत के लिए बहुत हेल्दी ये नाश्ता है। तो आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, सुबह के नाश्ते के तौर पे बना के दे सकते हैं। इसे बड़े और बच्चे दोनों इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। आज की ये हेल्दी नाश्ता बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ daliya. जो गेहूँ के टुकड़े होते हैं उसे daliya हम बोलते हैं, वो सेहत के लिए बहुत हेल्दी होता है। तो सबसे पहले एक कप daliya को अच्छे तरीके से दो से तीन पानी धो ले और इसे दो से तीन घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ दे। आप इस daliya को ओवरनाइट के लिए भी फूलने के लिए छोड़ सकते हैं, लेकिन ध्यान दें कि daliya को फूलने के लिए जब आप पानी डालें तो ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें। मैं यहाँ बहुत कम पानी का इस्तेमाल की हूँ daliya को फूलने के लिए। मिक्सर जार लेंगे और उसमें हम daliya डाल देंगे। जो फुलाया हुआ daliya है उसे डाल देंगे और जितना भी उसमें पानी था वो सारे पानी हम इस जार में डाल देंगे, क्योंकि इसका सारा पोषक तत्व उस पानी में हो जाता है और इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसी में डाल के हम daliya को अच्छे तरीके से पीस लेंगे। याद रहे कि पीसते समय इसको अच्छे तरीके से पीसे, एक में इसमें एक भी daliya का टुकड़ा नहीं होना चाहिए। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं इस daliya को पीस ली हूँ। देखिए आप इस नाश्ते को केवल daliya से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं अब इसमें डालूँगी एक कप के करीब सूजी। सूजी भी सेहत के लिए बहुत हेल्दी होता है, तो मैं इसमें daliya और सूजी दोनों का इस्तेमाल कर रही हूँ और जितना सूजी डाली हूँ उतना ही मैं यहाँ दही डाल रही हूँ। आप चाहें तो इस नाश्ते को केवल daliya या फिर केवल सूजी से भी बना सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी आधा कप के करीब पानी। देखिए मैं यहाँ सारे मेज़रमेंट एक ही कप से की हूँ। अगर आपके पास कप नहीं है तो आप घर में किसी भी कटोरी या फिर गिलास से सारे मेज़रमेंट को नाप लें। अब देखिए मैं इसे अच्छे तरीके से तीन मिनट के लिए पीसी हूँ। अब देखिए कितना अच्छे कंसिस्टेंसी का हमारा बैटर बनकर रेडी हो चुका है। इतना ही फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का अपना बैटर बना के रेडी कीजिएगा। अब मैं इसमें डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इस स्टेज पे अब हमें कुछ भी नहीं डालना है। नमक डाल के इसे एक बार हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और एक बार आप बैटर देख लीजिए। जिस तरीके से डोसा का बैटर बनता है बिल्कुल उसी तरीके से मैं बैटर बना कर रेडी की हूँ। अब इस बैटर को ढक के छोड़ देंगे करीबन 10 मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए, क्योंकि हमने सूजी को पहले नहीं फुलाया था। ये अब 10 मिनट हो चुका है और सूजी अच्छे तरीके से फूल चुका है। तो मैं पहले ही पानी का मेज़रमेंट नाप के डाली हूँ, तो अब इस स्टेज पे मैं पानी नहीं डालूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी एक चौथाई चम्मच के करीब बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप यहाँ इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेकिंग सोडा डालने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। तो देखिए सूजी फूलने के बाद ये बैटर थोड़ा सा थिक हो चुका है, तो इसे एक बार अच्छे तरीके से फेंट लेंगे ताकि बेकिंग सोडा अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए। आप एक बार बैटर को थिकनेस देख लीजिए, ये इतना ही गाढ़ा होना चाहिए, इससे ज़्यादा ना ही पतला कीजिएगा और ना ही इससे ज़्यादा गाढ़ा कीजिएगा। अब चलिए अपना नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पे रख देंगे पैन और आधी छोटी चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। इससे ज़्यादा आपको तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। आपके अगर पास नॉन स्टिक पैन है मेरे जैसा तो आप चाहें तो इसे बिना तेल का भी बना सकते हैं। तेल डालने से पहले तवा एक बार देख लीजिएगा, तवा बिल्कुल अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए और बैटर को डालते समय गैस का फ्लेम एकदम लो कर दे और लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। तो इसे एक को मतलब पकने में आपको करीबन दो से तीन मिनट का समय आराम से लग जाएगा। और देखिए जब आपका पैन अच्छे तरीके से गर्म होगा ना तो इसमें बबल्स काफ़ी अच्छे बनते हैं।
कि इसमें जो जाली बन रहा है वो बहुत अच्छा जाली बन के तैयार होगा। अगर तवा हल्का गर्म होगा तो अच्छे तरीके से बबल्स इसमें नहीं बनेंगे। जैसे कि आप बीच में देखिए, इसमें बीच में बबल्स बहुत कम बना है। तो याद रहे कि तवा अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए और इस नाश्ते को हमें एक ही तरफ से सेकना है, दोनों तरफ से नहीं सेकना है। फिर भी मैं इसे पलट के आपको नीचे का कलर दिखा रही हूँ और नीचे का क्रिस्पीनेस दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे तरीके से ये क्रिस्पी हो चुका है, लेकिन हमें एक ही तरफ से इसे पकाना है, दोनों तरफ मतलब नहीं पकाएं। नाश्ता एक ही तरफ सेकने से अंदर से बिल्कुल भी कच्चा नहीं होता है। तो देखिए किस तरीके से मैं बैटर को डाल रही हूँ। याद रहे कि इसी तरीके से बैटर को डालें और बैटर को हमें फैलाना बिल्कुल भी नहीं है। देखिए मैं इस तरीके से डाल के बस छोड़ दे रही हूँ और डालने के बाद कितने अच्छे तरीके से इसमें बबल्स बनना शुरू हो जा रहा है। तो याद रहे कि डालते समय तवा अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए और इसको डालने के बाद गैस का फ्लेम लो कर दें। मैं यहाँ सारे नाश्ते को बनाकर रेडी कर ली हूँ। एक कप daliya और एक कप सूजी से करीबन आठ नाश्ता बन के रेडी हो जाता है। और देखिए कितने अच्छे तरीके से इनके अंदर जाली आया हुआ है। इसके साथ मैं यहाँ बादाम और नारियल की चटनी बनाई हूँ, जिसके साथ ये बेस्ट कॉम्बिनेशन होता है। तो आप चाहें तो इसे चना दाल के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगता है। के साथ आपको कोई भी सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि सब्जी वैसे ही बहुत महंगा है। तो एक बार इस तरीके से सुबह में हेल्दी नाश्ता बनाइए, बच्चों और बड़ों दोनों को बहुत पसंद आएगा। Recipe अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी आज की recipe कैसी लगी। देखिए एक और मैं बनाई हूँ और इसमें कितना अच्छा सा जाली आया है। तो आप भी प्लीज़ ट्राई कीजिएगा, आप इस नाश्ते को बहुत आसानी तरीके से बना।